हेलो दोस्तों, unique knowledge channel GK hub में आपका welcome. हाँ, बिना लेट किए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। हाँ, एक, हल्दी पौधे के किस भाग से प्राप्त की जाती है? ए जड़ से, बी तना से, सी बीज से, डी उपरोक्त सभी से। Show answer. Correct answer option B तना। दो, निमोनिया से मानव शरीर का कौन सा अंग सबसे अधिक प्रभावित होता है? ए मस्तिष्क, बी हृदय, सी फेफड़ा, D kidney. Correct answer option C फेफड़ा। तीन, हैजा के टीके की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? A Joseph Lister, B Roger Bacon, C Edward Jenner, D Louis Pasteur. Correct answer option A Joseph Lister. चार, भ्रूण को भोजन किस माध्यम से प्राप्त होता है? ए माता की धमनियों से, बी गर्भाशय द्वारा, सी गर्भनाल द्वारा, डी एमनियोटिक शेक द्वारा। करेक्ट आंसर ऑप्शन सी गर्भनाल द्वारा। चार, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का क्या कारण है? ए अपवर्तन, बी धूलकण, सी परावर्तन, डी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी धूलकण। छह, लकवा रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? A vitamin A, B vitamin B पाँच, सी विटामिन बी सात, D vitamin D. Correct answer option C vitamin B सात। सात, निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? ए अंडवाहिनी में, बी गर्भाशय में, सी गर्भनाल में, डी योनिमार्ग में। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए अंडवाहिनी में। आठ, खारे पानी में पैदा होने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? A halophytes, B pteridophytes, C xerophytes, D इनमें से कोई नहीं। Correct answer option A halophytes. नौ, लार में पाया जाने वाला एंजाइम जो कि स्टार्च को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। A ptyalin, B lipase, C lysozyme, D उपरोक्त सभी। Correct answer option A ptyalin. दस, मरकरी को किस धातु के पात्र में रखा जाता है? ए एल्यूमिनियम, बी लोहा, सी चांदी, डी शीशा। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी लोहा। ग्यारह, रबर को मजबूत एवं उछाल लायक बनाने के लिए उसमें किस तत्व को मिलाया जाता है? A sulphur, B chlorine, C carbon, D charcoal. Correct answer option A sulphur.
बारह, यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? ए भोजन का पाचन, बी भोजन का ऑक्सीकरण, सी भोजन का अवशोषण, डी भोजन का अवकरण। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी भोजन का ऑक्सीकरण। तेरह, पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? ए कोशिका भित्ति, बी कोशिका झिल्ली, सी टोनोप्लास्ट, डी अंतःप्रद्रव्य जालिका। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए कोशिका भित्ति। चौदह, लाइसोसोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिनमें जीवद्रव्य को नष्ट करने की क्षमता होती है। A cytoplasm, B nucleoplasm, C hydrolytic enzyme, D polypeptide. Correct answer option C hydrolytic enzyme. पंद्रह, फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग कौन प्रदान करता है? A chloroplast, B chromoplast, C leucoplast, D tonoplast. Correct answer option B chromoplast. सोलह, निम्नलिखित में से कौन सा वह कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है? A mitochondria, B ribosome, C plasma झिल्ली, डी कोशिका भित्तक। Correct answer option A mitochondria. सत्रह, ध्वनि प्रदूषण की इकाई क्या होती है? A hertz, B decibel, C decimal, D volt. Correct answer option C decibel. दोस्तों, उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आए होगी और हाँ, आप अपना लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। Thank you all.